तो किसान भाइयों को अगर ये पता चल जाए कि उनके खेत में या फसल में किस तत्व की कमी चल रही है तो वो बहुत आसानी से उसी तत्व की पूर्ति करके बहुत ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं और कम समय में ले सकते हैं, कम लागत में ले सकते हैं। साथियों, ये किसान भाइयों के लिए किसी भी बहुत बड़ी मेडिसिन से कम नहीं होगा। अगर इस टाइप के कुछ तत्वों की कमी के लक्षण पता चल जाएं किसान भाइयों को तो वो बड़ी आसानी से अपने खेतों में इस प्रकार से एक्सपेरिमेंट करके पहचान के ये पता लगा सकते हैं कि उन्हें इतनी मात्रा में ये डोज लगाना चाहिए जिससे कि उनके खेतों में इस तत्वों के, इस प्रकार के तत्वों की कमी ना हो। साथियों, उससे किसान का उत्पादन तो बढ़ेगा ही, वो स्ट्रगल से भी बचेंगे जिसमें कि उन्हें बहुत ज़्यादा स्ट्रगल फेस करना पड़ता है। साथियों, आज की वीडियो में boron के बारे में मैं जानकारी देने जा रहा हूं कि boron की कमी होने पर क्या लक्षण मिलते हैं। साथियों, आज बात करेंगे तांबे की कमी की और मैग्नीज के साथ में जिंक की कमी की। अगर Zinc sulphate की कमी आपके खेतों में है तो कितनी मात्रा में आपको Zinc sulphate डालना चाहिए और किस समय पर डालना चाहिए और इसके लाभ आपको क्या-क्या मिल सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहले जानेंगे कि boron की कमी के क्या लक्षण हैं। तो boron की कमी में सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपके अगर पौधे में फ्रूट बन रहा है यानी फल बन रहा है तो फल फट रहा है क्या। अगर फल फट रहा है तो ये एक बिल्कुल साफ लक्षण होता है कि खेत में boron की कमी है। साथियों, अगर boron की कमी में आप आपके खेत में फल नहीं बन रहा है तो उसके पहले जो भी फसल है आपकी, उस फसल को देखकर भी आप पहचान सकते हैं। फसल की जो पत्तियां हैं, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, यहाँ मैंने बहुत सारी इमेज लगाई हुई हैं। अगर हल्दी नुमा पत्ते का कलर हो रहा है तो वो boron की कमी का लक्षण है। अगर आपके फल में जब तने में फटाव महसूस होने लगे तो फटाव महसूस होने का मतलब सीधे सीधे boron की कमी का लक्षण है। फसल में आपकी पत्तियां जो भी हैं, ऊपर वाली पत्तियां वो जलने लगें तो यहाँ पर boron की कमी का लक्षण होता है। इस टाइप के लक्षण अगर दिखाई दे रहे हैं तो ये boron की कमी के लक्षण है। अगर फल जो है वो भद्दा ज़्यादा दिखाई दे रहा है तो भी ये boron की कमी का लक्षण हो सकता है। और boron अगर आप स्प्रे के माध्यम से दे देते हैं तो फल आपका साफ सुथरा होगा, उत्पादन ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथियों, यहाँ पर ये boron की कमी के कुछ लक्षण थे जिनसे आप पहचान सकते हैं और इमेज में देखकर आप सबसे ज़्यादा पहचान इसकी अच्छी कर पाएंगे। साथियों, अगर बात करें कि boron की कमी को हम कैसे पूरा कर सकते हैं तो boron की कमी को पूरा करने के लिए आप यहाँ पर दो किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से सुहागा ले सकते हैं और सुहागे को पानी के साथ में छोड़कर भी boron की कमी को पूरा किया जा सकता है। अगर आप स्प्रे के माध्यम से देना चाहते हैं तो दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से boron को मिक्स करें पानी में और पानी में मिक्स करके आप स्प्रे के माध्यम से दे सकते हैं। किसी भी खाद के साथ मिलाकर भी boron का इस्तेमाल किया जा सकता है और उसके रिजल्ट भी आपको ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे।
साथियों, अगर आप ड्रिप के साथ में छोड़ना चाहते हैं तो भी आप दो किलोग्राम boron को एक एकड़ ज़मीन में खड़ी फसल में भी छोड़ सकते हैं, उसके भी रिजल्ट आपको बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। साथियों, boron लगाने के बाद में हमें क्या-क्या लाभ देखने को मिलेंगे? तो boron लगाने के बाद में सबसे अच्छा लाभ तो ये होता है कि हमारे फलों को फटने से रोक देता है boron पूरी तरह से। और boron से जब फल फटने से रुक जाते हैं तो हमारे फलों में बहुत ज़बरदस्त चमक देखने को मिलती है और चमक के साथ साथ हमारा उत्पादन भी बढ़ जाता है। साथियों, सबसे बड़ी बात क्या है कि जितने भी झाड़ीनुमा पौधे हो जाते हैं boron की कमी के कारण, उनमें दोबारा से फुटाव देखने को मिलता है और पत्तियां हरी हरी भरी हो जाती हैं, फल फूल बढ़ने लगते हैं और फल फूल ज़्यादा भी बनते हैं। तो इस प्रकार के सिम्टम्स हमें boron लगाने के बाद में देखने को मिलते हैं और boron से हमें बहुत अच्छा उत्पादन देखने को मिलता है। साथियों, अब बात करते हैं कि कॉपर की कमी के क्या लक्षण होते हैं। तो कॉपर देता है और जितने भी कवकनाशी होते हैं, जितने भी फंगिसाइड हैं, उनमें कॉपर ऑक्सी सबसे अच्छा फंगिसाइड है, तो ये बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। साथियों, ये ऑक्सीकरण की क्रिया को भी बहुत सामान्य कर देता है, जिससे पौधे में इस टाइप के सिम्टम्स दोबारा से देखने को नहीं मिलते। एंजाइम्स जितने भी होते हैं उनकी क्रियाशीलता को भी कॉपर बढ़ाने का काम करता है, तो पौधे के लिए ये बहुत अच्छा तत्व है, इसका उपयोग करके बहुत अच्छे लाभ लिए जा सकते हैं। साथियों, अब बात करते हैं कि zinc sulphate, जिंक मतलब जस्ता, अगर जस्ते की कमी हमारे खेतों में है तो हमें क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। साथियों, यहाँ पर पत्तियां बिल्कुल पीली पड़ जाती हैं और पीली पड़ने के बाद में लाल रंग की दिखाई देने लगती हैं और ये धान की फसल में तो बहुत ज़्यादा अक्सर देखने को मिलता है। साथियों, पत्तियों में जितनी भी नई पत्तियां होती हैं उनमें पीलापन होता है और बीच में जितनी भी पुरानी पत्ती होती हैं उनमें बैगनी और झुलसा के धब्बे भी दिखाई देते हैं। तो इस टाइप के सिम्टम्स जिंक के बिल्कुल कॉमन है, आम सिम्टम्स होते हैं, इन्हें हम देखकर बड़ी आसानी से पहचान सकते हैं। और सबसे बड़ी बात कि जब पत्तियों का आकार देखते हैं तो वो बहुत छोटा हो जाता है और पत्तियों के बीच की जो संरचना होती है वो पीली पड़ने लगती है और गेहूं की जो पत्तियां होती हैं वो लगभग तीन से चार पत्तियां ऊपर की पीली पड़ जाती हैं बिल्कुल, और पीली पड़ने के बाद में उनमें झुलसा की शिकायत देखने को मिलती है। फलों का आकार भी बहुत छोटा हो जाता है और पैदावार तो कम होती ही होती है। साथियों, धान में जिंक की कमी से बहुत सारे रोग एक साथ आ जाते हैं अगर जिंक की कमी है तो। सबसे मुख्य बात यह है कि हमें जिंक की कमी खेतों में नहीं होने देनी चाहिए और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बढ़ाने में जिंक बहुत ज़बरदस्त सहायक होता है और इसके साथ में जितना भी हार्मोन चेंज होता है पौधे का उसे पूरी पूरी तरह से फुलफिल कर देता है अगर हम zinc sulphate की पूर्ति अपने खेतों में कर देते हैं। क्लोरोफिल के निर्माण में बहुत सहायक होता है, इससे पौधा हरा भरा बना रहता है और पौधे की जो हरी पत्तियां हैं वो बहुत लंबे समय तक हरी भरी रहती हैं। तो zinc sulphate बहुत ज़बरदस्त काम करता है। अगर zinc sulphate का उपयोग आपने कभी खड़ी फसल में नहीं किया है और आपको लग रहा है कि जिंक की कमी हमारे खेतों में हो सकती है, तो अभी खेत खाली पड़े हुए हैं, आप खेतों में बुरकाव जिंक का करके पानी लगा दें, बहुत अच्छे तरीके से जिंक हमारी फसलों हमारी मिट्टी में मेल्ट हो जाएगा और उसका रिजल्ट हमें धान की फसलों में देखने को मिलेगा। अगर हमने गन्ने की खेती में, गन्ने की फसल में जिंक लगाना है तो अभी हमें पहली डोज के साथ में पानी लगाने से पहले ही डाल देना चाहिए उसके रिजल्ट हमें बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। तो साथियों, आशा है कि जिंक के जरिए से आप अपनी फसल में उत्पादन जरूर बढ़ा पाएंगे। साथियों, अब बात कर लेते हैं कि मैग्नीज की कमी से क्या-क्या समस्याएं होती हैं और क्या लक्षण हैं, मैग्नीज को कैसे पहचान सकते हैं। मैग्नीज में क्या होता है कि जो पत्ता है हमारा, वो पौधे का पत्ता पारदर्शी होता है। आपने देखा होगा कि पत्ते को हम आर पार देख सकते हैं, उसमें छिद्र छिद्र से हो जाते हैं। इस टाइप के अगर सिम्टम्स आपकी पत्तियों में हैं तो वो मैग्नीज की कमी की वजह से हो सकते हैं। साथियों, यहाँ पर सबसे मुख्य बात क्या है कि जो भी पत्तियां हैं उनके ऊतक खत्म हो जाते हैं, पत्तियों में छिद्र बन जाते हैं, मतलब पत्तियां भीतर से खत्म हो जाती हैं। अगर पत्तियां मरने लगेंगी तो इस प्रकार के सिम्टम्स से पौधे में बहुत सारे रोग ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। इसीलिए हमें कभी भी मैग्नीज की कमी या मैग्नीशियम की कमी नहीं होने देनी चाहिए। अगर मैग्नीशियम की कमी हमारे खेतों में है तो इस प्रकार के सिम्टम्स दिखाई देंगे और बहुत सारे रोग आएंगे, जैसे भूरी चिट्टी वाले जो रोग होते हैं, ये अनाज वर्गीय फसलों में, गन्ना वर्गीय फसलों में, कपास वर्गीय फसलों में, सभी में इस टाइप के सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। तो मैंगनीज को भी हमें अपने उपयोग में लाना चाहिए और बहुत अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलते हैं। क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ा देता है और क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ने से पौधे का हरापन बना रहता है, पौधा लंबी आयु तक रहता है और पत्तों में ये पारदर्शिता जो होती है वो खत्म हो जाती है। बहुत सारे रोग आने से पहले ही खत्म हो जाते हैं।
तो साथियों, आज यहाँ पर आपने तत्वों की कमी के बारे में जाना कि हम तत्वों की कमी को कैसे पत्तियों के द्वारा पहचान सकते हैं, पौधे के लक्षणों के द्वारा पहचान सकते हैं। आशा करता हूँ आप यहाँ पर अच्छे खादों का इस्तेमाल करके अपने उत्पादन को बढ़ा पाएंगे। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो दूसरे साथियों के लिए लाभदायक हो सकती है तो आप इसे शेयर ज़रूर कर दें। और साथियों, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो इसी प्रकार की नई वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान भाइयों।